जी हाँ, स्वागत है आप सभी लोगों का आपकी इस चैनल JK EXAMS में। आप सभी लोगों को पता होगा कि JKSSB panchayat accounts assistant का एग्ज़ाम हुआ और सबसे लास्ट में हम cut off, expected CUTOFF का वीडियो डाल रहे हैं। देखो, हमने इसके भी बताया था जब हमने लाइव सेशन किया था पेपर, पेपर रिव्यूज़ के बारे में, तो हमने उस वीडियो में भी यही बताया था हम पूरी रिसर्च के साथ आएंगे और ऐसा CUTOFF बता देंगे कि आपको पूरी तरीके से लगभग लगभग हंड्रेड परसेंट एक्सपेक्टेशंस यहाँ से रहेगी whether you are selected और नॉट। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आप एंड तक देखोगे ताकि आपको क्लियर आइडिया मिले। मैं इस वीडियो के माध्यम से आपको दोनों चीज़ें एक्सप्लेन करने जा रहा हूँ। एक तो मैं आपको DISTRICT WISE बता दूंगा, DISTRICT WISE क्यों रहने वाला है वो भी बता दूंगा, और U.T WISE भी मैं आपको CUTOFF बता दूंगा। इसके अलावा इस वीडियो में हम रिजर्वेशन पॉलिसी को डिस्कस करेंगे पूरी तरीके से, हर कोई चीज़ हम नहीं छोड़ेंगे जो CUTOFF के रिलेटेड इंपॉर्टेंट रहता है। So let's this start this video. Before you go ahead, do subscribe for this channel और लाइक करना इस वीडियो को नहीं भूलिएगा। देखो, जो जो फैक्टर्स हमने CUTOFF के लिए लिए हैं, ये लिया है हमने यहाँ पर नंबर ऑफ स्टूडेंट्स कितने अपीयर हुए थे टेस्ट में, टोटल अवेलेबल सीट्स कितनी हैं, और यहाँ पर difficulty level of JKSSB exam. हमने इसके ऊपर बहुत सारा रिसर्च किया कि किस तरीके से कौन सा पोर्शन कितना डिफिकल्ट था, तो इस पे भी हमने, अ, पूरी तरीके से रिसर्च करके CUTOFF लाया है। और इसके अलावा रिजर्वेशन क्राइटेरिया पे हमने पूरी तरीके से इस वीडियो पे फोकस किया है। सो, अ, आगे चलते हैं, क्या expected CUTOFF state WISE रहने वाला है या नहीं, नीचे कमेंट सेक्शन में भर दीजिए। अगर एक्सपेक्टेड CUTOFF आप स्टेट वाइज देखना चाहते हो तो, अ, नीचे कमेंट सेक्शन में भर दीजिए। लेकिन यहाँ पर फिलहाल मैं आप ची-, आप सभी लोगों को एक चीज़ यहाँ पर बताना चाहता हूँ। अगर आपने ये नोटिफिकेशन का पहला पै-, पैरा पढ़ा हुआ होगा जिसमें सब्जेक्ट में ही लिखा गया है कि एडवर्टाइजमेंट फॉर डिस्ट्रिक्ट, ये डिस्ट्रिक्ट एडेड पोस्ट है जो ACCOUNTS ASSISTANT, PANCHAYAT ACCOUNTS ASSISTANT के पोस्ट्स है, तो यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट को पूरी तरीके से, अ, अ, इस पर कहा गया है। सो इससे आपको पता चलेगा कि शायद कहीं ना कहीं DISTRICT WISE ही CUTOFF आएगा। इन केस हम शुरू कर लेते हैं अपने वीडियो को पूरी तरीके से। यहाँ पर मैं सबसे पहले डिस्कस करूंगा रिजर्वेशन पॉलिसी जो Jammu and Kashmir S O one two seven के under as per the notification. यहाँ पर अगर आप देखोगे कि रिजर्वेशन CATEGORY इन्होंने, अ, S O one two seven आप ट्वेंटी ट्वेंटी डेटेड ट्वेंटी फोर ट्वेंटी ट्वेंटी के अंडर दिया गया है, उसमें किस तरीके की रिजर्वेशन रहने वाली है PANCHAYAT ACCOUNTS ASSISTANT के पोस्टेस के लिए। अगर एससी की बात करेंगे तो आठ परसेंट की रिजर्वेशन, एसटी की बात करेंगे तो दस परसेंट की reservation, weaker and unprivileged classes जिनको हम सोशल कास्टस के अंडर कंसिडर करते हैं, जिनके पास वो सर्टिफिकेट रही होगी तो उनको चार परसेंट की रिजर्वेशन दी जाएगी। एक्चुअल लाइन ऑफ कंट्रोल या इंटरनेशनल बॉर्डर्स की जो सर्टिफिकेट किसी के पास होती है तो उनको भी चार परसेंट की रिजर्वेशन दी जाएगी।
इसके अलावा RBA students, maximum number of student Jammu Kashmir UT में होते हैं, तो इनको 10 परसेंट की रिजर्वेशन दी जाएगी। पीएसपी पहाड़ी स्पीकिंग स्पीकिंग पीपल के ऊपर क्वेश्चन उठ रहे थे कि क्या इस साल ही इसको इम्प्लीमेंटेशन में लाया जाएगा, लेकिन इस साल PANCHAYAT ACCOUNTS ASSISTANT के पोस्ट्स में इसको इम्प्लीमेंट किया जाएगा और चार परसेंट की रिजर्वेशन रहेगी। इसके अलावा E W S economically weaker section जो हमारे पास रहते हैं उनको 10 परसेंट की रिजर्वेशन दी जाएगी। एक्स सर्विस मैन अगर देखेंगे तो उनको 6 परसेंट की रिजर्वेशन दी गई है। फिजिकली चैलेंज्ड पर्सन जो होते हैं उनको 4 परसेंट की रिजर्वेशन दी गई है। वीडियो को आगे बढ़ने से पहले आप जल्दी से जाइए, सब्सक्राइब कर लीजिए और कमेंट सेक्शन में भर दीजिए क्या आपको लगता है आप सिलेक्ट हो जाएंगे या नहीं। वीडियो को अंत तक ज़रूर देखना है क्योंकि इसमें बहुत सारे फैक्टर्स मैंने लास्ट में डिस्कस किए हैं जो आप को बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रखते हैं आप लोगों के लिए अगर आपने एग्जाम में अपीयर हुए हो। अब अगर बात करेंगे यहाँ पर सबसे पहले हम DISTRICT WISE ले लेते हैं, उसके बाद U.T WISE को डिस्कस कर लेते हैं। यहाँ पर अनंतनाग की बात अगर करेंगे तो 146 पोस्ट्स है। जनरल कैटेगरी का CUTOFF जो रहेगा एक्सपेक्टेड CUTOFF 82 से लेकर 87 तक रहने वाला है। एससी की अगर बात करेंगे 67 से लेकर 72 तक रहने वाला है। एसटी की बात करेंगे 60 से लेकर 65 तक रहने वाला है। अगर कोई आरबीए है तो 70 से लेकर 75 तक अपने आप को कंसिडर कर सकता है। डिफरेंट कैटेगरीज का जो इसके अलावा बचती है रिजर्वेशन पॉलिसी के अंडर, उनका मैंने डिस्कस नहीं किया है because वो हेक्टिक हो जाता वीडियो थोड़ा सा, इसलिए वो इसके ऊपर नीचे पाँच छः पॉइंट्स कर सकते हैं, दो तीन पॉइंट्स अपने हिसाब से जिस तरीके से रिजर्वेशन है उस तरीके से दो दो तीन तीन नंबर घटा के या बढ़ा के उस तरीके से उनकी रिजर्वेशन पॉलिसी में उनको तरजीह मिल जाएगी। अब अगर यहाँ पर बांडीपोरा की बात करेंगे तो 74 पोस्ट है टोटल। अगर CUTOFF की बात करेंगे तो जनरल कैटेगरी के लिए 70 से लेकर 77 तक आप एक्सपेक्ट कर सकते हो। एससी की बात अगर करेंगे तो 60 से लेकर 65 तक आप एक्सपेक्ट कर सकते हो। एसटी की बात करेंगे 55 से लेकर 60 तक, और अगर आरबीए की बात करेंगे यहाँ पर 65 से लेकर 70 तक रहने वाला है। बारामूला की बात करेंगे तो टोटल नंबर ऑफ पोस्ट्स 158 रहने वाले हैं। 75 से लेकर 80 जनरल के लिए, एससी के लिए 63 से लेकर 67 तक, एसटी के लिए 58 से लेकर 63 तक। से आरबीए से अगर आप बिलोंग करते हो तो यहाँ पर 68 से लेकर 72 तक का रहने वाला है। जी हाँ, अगर आप किसी भी डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करते हो और आप अपना एक्सपेक्टेड स्कोर नीचे कमेंट सेक्शन में भर दीजिए ताकि आपको भी डिफरेंट स्टूडेंट्स का CUTOFF पता चल जाएगा कि उन्होंने किस तरीके का पेपर किया है। वो अपना एक्सपेक्टेड स्कोर लिखेंगे और यहाँ पर हम उसको भी टटोलेंगे तो उससे भी हमें पता चलेगा कि हमारा वीडियो किस हद तक पानी में है और किस हद तक इसमें मतलब हमने रिसर्च किया है।
अब अगर बड़गाम की बात करेंगे तो 123 पोस्ट्स है, 75 आपका CUTOFF रहेगा जनरल के लिए, 75 से लेकर 80 तक। अगर एससी की बात करेंगे 67 से लेकर 72 तक, एसटी की बात करेंगे 60 से लेकर 65 तक, अगर आरबीए की बात करेंगे 68 से लेकर 75 तक। गांदरबल की अगर बात करेंगे 66 पोस्ट्स है, 82 से लेकर 85 तक आप जनरल CATEGORY को, एससी को 60 से लेकर 65 तक, एसटी 55 टू 60, और अगर हम आरबीए की बात करेंगे 65 से लेकर 70 तक। कुलगाम की बात करेंगे 183 पोस्ट्स है, 75 टू 80 जनरल, एससी की बात करेंगे 65 से लेकर 70 तक, एसटी की बात करेंगे 60 से लेकर 65 तक, आरबीए की बात करेंगे 70 से लेकर 75 तक। अब अगर कुपवाड़ा की बात करेंगे तो 153 पोस्ट्स के लिए एग्जाम हुआ था। यहाँ पर जनरल के लिए अगर बात करेंगे 73 से लेकर 78 तक आप एक्सपेक्ट कर सकते हो। अगर एससी की बात करेंगे 60 से लेकर 65 तक, एसटी की अगर बात करेंगे सिक्सटी फिफ्टी से लेकर 60 तक, और अगर आरबीए की बात करेंगे 65 से लेकर 70 तक आप अपने आप को कंसिडर कर सकते हो। अब अगर डिस्ट्रिक्ट पुलवामा की बात करेंगे तो 86 पोस्ट्स थे, तो यहाँ पर CUTOFF थोड़ा सा हाई हो सकता है जनरल CATEGORY के लिए। तो जनरल CATEGORY के लिए हमने थोड़ा सा पीक देखा है, यहाँ पर 80 से लेकर 85 तक आप एक्सपेक्ट कर सकते हो। एससी में 70 से लेकर 75 और एसटी में आप 65 से लेकर 75 तक आप, आप एक्सपेक्ट कर सकते हो। आरबीए की बात करेंगे तो 72 से लेकर 77 तक। अब अगर शोपियान की बात करेंगे तो बहुत ही कम पोस्ट्स हैं यहाँ पर, 55 पोस्ट्स हैं, 80 से लेकर 86 तक यहाँ पर CUTOFF रह सकता है जनरल CATEGORY के लिए। एससी की बात करेंगे 70 से लेकर 75 तक, एसटी की बात करेंगे 65 से लेकर 75, और अगर आरबीए की बात करेंगे तो 72 से लेकर 77 तक आप एक्सपेक्ट कर सकते हो। श्रीनगर में बहुत ही कम पोस्ट्स थे, यानी कि 7 पोस्ट्स थे ओनली। तो यहाँ पर आप एक्सपेक्टेशन क्या देख सकते हो, 95 से 100 मार्क्स तक यहाँ पर आप एक्सपेक्ट कर सकते हो जनरल CATEGORY के लिए। एससी के लिए 70 टू 75, एसटी के लिए 70 टू 75, और अगर आरबीए की बात करेंगे तो 80 टू 85 CUTOFF रह सकता है। अब अगर डोडा की बात करेंगे तो 103 पोस्ट्स हैं यहाँ पर, तो यहाँ पर 75 से लेकर 80 तक आप अपने आप को कंसिडर कर सकते हो। यहाँ पर एससी की बात करेंगे तो सिक्सटी से ले, 63 से लेकर 67 तक आप अपने आप को कंसिडर कर सकते हो। एसटी की बात करेंगे 58 से लेकर 63 तक कंसिडर कर सकते हो। आरबीए की अगर देखेंगे तो 70 से लेकर 75 तक। डिस्ट्रिक्ट जम्मू जो बहुत ही ज़्यादा मतलब अनप्रिडिक्टेबल डिस्ट्रिक्ट कहा जाता है पॉइंट्स के हिसाब से, कभी इनका CUTOFF बहुत ही ज़्यादा हाई जाता है, कभी इनका CUTOFF किसी भी डिस्ट्रिक्ट कंपैरेटिवली अगर देखेंगे तो बहुत ही कम जाता है। तो JK BANK के हिसाब से अगर देखा जाए तो CUTOFF हाई हुआ था। अगर नर्सिंग वाले जो पोस्टर्स निकले थे पिछली बार तो उनमें देखेंगे तो बहुत ही डिप आया था। तो यहाँ पर अगर हम इस एग्ज़ाम को हमने जम्मू के डिस्ट्रिक्ट के ऊपर बहुत ज़्यादा रिसर्च किया है, बहुत सारे बच्चों के साथ डायरेक्टली बात भी की है, तो यहाँ पर अगर देखेंगे तो 95 से लेकर 102 मार्क्स तक आप अपने आप को सेफ मान सकते हो। यहाँ पर एससी की बात कर सकते हैं 87 से लेकर 92 तक तक रह सकता है। एसटी की बात करेंगे 80 से लेकर 85 तक और आरबीए की बात करेंगे 88 से लेकर 93 तक हो सकता है। अब अगर कठुआ की बात करेंगे तो 109 पोस्ट्स के लिए एग्जाम हुआ था। यहाँ पर जनरल CATEGORY के लिए 90 से लेकर 95 तक रहने वाला है। एससी की बात करेंगे 80 टू 85, एसटी की बात करेंगे 79 टू 83 और आरबीए की अगर बात करेंगे 82 टू 88 हो सकता है। अब अगर किश्तवाड़ की बात करेंगे यहाँ पर 80 से लेकर 85 तक होने वाला है और इसके लिए टोटल 69 पोस्ट्स थे। अब अगर एससी की बात करेंगे यहाँ पर तो 70 से लेकर 75 पोस्ट, अ, 70 से लेकर 75 मार्क्स तक आप अपने आप को कंसिडर कर सकते हो। एसटी की बात करेंगे 65 टू 75 और अगर आरबीए की बात करेंगे 72 टू 77 आप सेफ स्कोर मान सकते हो। Now moving to the district Poonch. Poonch और राजौरी को अगर आप गौर से देखोगे जो वहाँ पर आईएएस की सिलेक्शन हुई थी उससे थोड़ा सा पीक मिल सकता है CUTOFF में, क्योंकि बहुत सारे लड़कों को एक इंस्पिरेशन मिल गई होगी कि वहाँ पर आईएएस जब एक लड़की कर सकती है तो हम क्यों नहीं कर सकते हैं। That is the factor कि यहाँ पर मैंने थोड़ा सा डिप, अ, मतलब यहाँ पर थोड़ा सा मैंने राइज दिखाया है। तो यहाँ पर अगर पुंछ को देखेंगे कि ये फैक्टर्स भी बहुत ज़्यादा इफेक्ट करते हैं because these factors are in the subconscious, uh, mind, तो इन चीज़ों से भी बहुत ज़्यादा फर्क पड़ता है। पुंछ को अगर देखेंगे तो 100 पोस्ट्स थे, 77 टू 83 आप सेफ मान सकते हो जनरल CATEGORY में, ए, एस सी में 60 टू 65 और एस टी में आप 65 से लेकर 75 तक अपने आप को कंसिडर कर सकते हो। आरबीए की बात करेंगे तो 70 टू 75 आप अपने आप को कंसिडर कर सकते हो। राजौरी की बात करेंगे तो 128 पोस्ट्स थे, 75 to 80 general CATEGORY, SC के लिए 68 टू 75, एस टी, एस टी के लिए 60 टू 65 और आरबीए के लिए 67 टू 72। अब अगर रामबन की बात करेंगे 71 पोस्ट्स के लिए एग्जाम हुआ था, यहाँ पर CUTOFF जो रहने वाला है 68 टू 75, एससी की बात करेंगे 63 टू 65, एसटी की बात करेंगे 56 टू 65, आरबीए की बात करेंगे 60 टू 66। अब अगर रियासी की बात करेंगे 77 टू 83, एससी की बात करेंगे 60 टू 65, एसटी की बात करेंगे 65 टू 75 और आरबीए की बात करेंगे 70 टू 75। अब अगर सांबा की बात करेंगे तो 56 पोस्ट्स के लिए एग्जाम हुआ था, बहुत ही ज़्यादा कठिन रहने वाला है यहाँ पर सांबा के स्टूडेंट्स के लिए, क्योंकि they have shown always they have shown the courage और उनके पास बहुत ज़्यादा हिम्मत है मेहनत करने की। सो फॉर that reason यहाँ पर भी आप पीक देख सकते हो CUTOFF में, तो यहाँ पर 98 टू 105 आप, अ, एक्सपेक्ट कर सकते हो जनरल CATEGORY के लिए। एससी के लिए अगर देखा जाए तो 85 टू 92 और एसटी के लिए देखा जाए 80 टू 85 और आरबीए के लिए अगर देखा जाए 88 to 93। Now moving to the Udhampur district 103, यहाँ पर भी मेहनत कश बच-, बच्चे बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा मेहनत करते हैं, तो यहाँ पर भी थोड़ा सा CUTOFF पीक में जा सकता है, 95 टू 99 आप एक्सपेक्ट कर सकते हो जनरल CATEGORY के लिए। एससी से आप बिलोंग करते हो 85 टू 92, एसटी से बिलोंग करते हो तो 80 से लेकर 85 तक। अगर आप आरबीए से बिलोंग करते हो 88 टू 93 तक आप अपने आप को कंसिडर कर सकते हो। नाउ अगर देखा जाए U T wise CUTOFF अगर रहेगा तो जनरल CATEGORY के लिए मैं देखता हूँ 78 टू 88, इसमें थोड़ा सा ऊपर नीचे हो सकता है because it is a ह्यूज मतलब बहुत ज़्यादा पॉपुलेशन ने एग्ज़ाम दिया था। सो फॉर that reason आप इसमें से दो तीन नंबर नीचे भी कर सकते हो, दो तीन नंबर ऊपर भी हो सकता है। तो मैंने यहाँ पर दस नंबर का अंतर रखा है, that is why because I was not confined to this very cut off. तो अब अगर CATEGORY के हिसाब से देखा जाए, एससी के लिए जो CUTOFF रहेगा वो sixty six to seventy seven T आप कंसिडर कर सकते हो। एसटी का अगर देखेंगे दस परसेंट की रिजर्वेशन के हिसाब से सिक्सटी टू टू सिक्सटी सेवन आप कंसिडर कर सकते हो। ई, ये जो सोशल कास्ट वाले चार परसेंट की रिजर्वेशन के साथ सेवेंटी वन टू सेवेंटी फाइव में अपने आप को कंसिडर कर सकते हैं अगर U.T WISE रिजल्ट आता है। ए एल सी आई बी यानी कि एक्चुअल लाइन ऑफ कंट्रोल और इंटरनेशनल बॉर्डर्स की चार परसेंट रिजर्वेशन थी, उनको आप सिक्सटी एट टू सेवेंटी फाइव में कंसिडर कर सकते हो। आर बी ए की अगर बात करेंगे तो दस परसेंट की रिजर्वेशन है, सेवेंटी टू टू सेवेंटी सिक्स इसमें CUTOFF रहने वाला है। पी एस पी पहाड़ी स्पीकिंग पीपल की चार परसेंट रिजर्वेशन है, सिक्सटी टू सिक्सटी सिक्स वो जनरल यूटी CUTOFF में अपने आप को कंसिडर कर सकते हो। और अगर आप वीक इकोनॉमिकली वीकर सेक्शंस को देखोगे, ई डब्ल्यू एस की CATEGORY जिनके पास है उनको दस परसेंट की रिजर्वेशन है, तो यहाँ पर बहुत सारी बल्क नंबर ऑफ स्टूडेंट्स इसमें भी आते हैं, that is why की CUTOFF थोड़ा सा हाई रहने वाला है, यानी कि सेवेंटी टू सेवेंटी फाइव में वो कंसिडर कर सकते हैं। एक्स सर्विसमैन छः परसेंट की रिजर्वेशन है, बट ये बहुत ही कम कैंडिडेट्स होते हैं, तो इनमें आप डिप देख सकते हो फिफ्टी एट टू सिक्सटी फाइव तक का कंसिडर कर सकते हो। अब फिजिकली चैलेंज्ड पर्सन जो होते हैं वो चार परसेंट की रिजर्वेशन के साथ फिफ्टी टू सिक्सटी के अंडर अपने आप को कंसिडर कर सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा और इसमें कंटेंट आपको अच्छा लगा कि हमारे रिसर्च को कुछ पॉइंट्स देना चाहते हो, तो नीचे कमेंट सेक्शन में भर दीजिए कि आप हमारी रिसर्च से सेटिस्फाइड हो, सेटिस्फाइड नॉट सेटिस्फाइड। सिंपली आप सेटिस्फाइड नॉट सेटिस्फाइड से कमेंट सेक्शन को भर दीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं, नहीं बोलिए। JK exams a way to success. जी हाँ, वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करना ना भूलिए। Thank you and have a nice day. मेरी दुआएं आपके साथ है, आप सभी लोगों को सिलेक्शन होनी चाहिए। जितने भी बच्चों ने दिल से मेहनत की होगी उन सभी लोगों को सिलेक्शन हो जाएगी इंशाल्लाह। I am sure कि उनको सिलेक्शन हो जाएगी, अगर उन्होंने मेहनत की है तो मेहनत का फल मिल जाएगा उनको। और हमारी तरफ से एक अनाउंसमेंट, जो मैंने कहा था कि लास्ट में मैं एक अनाउंसमेंट करने जा रहा हूँ कि JK EXAMS की टीम ने जितना भी इसके ऊपर फोकस किया था, पहले से हमने पहल की थी कि PANCHAYAT ACCOUNTS ASSISTANT को एक अच्छ-, अच्छे तरीके से सारा सिलेबस कंप्लीट करे, वो करे, ये करे, जितना भी हमारे एफर्ट्स थे बच्चों के लिए, उनमें जो भी बच्चे सेलेक्ट हो जाएंगे और वो बोलेंगे कि हमारी सिलेक्शन आपके थ्रू से मदद से हुई है, यानी कि आपके हेल्प से हुई है, तो उनके लिए हमने ग्रैंड पार्टी अरेंज की है। जब भी रिजल्ट आएगा, wait for the grand party, उस दिन बहुत ही अच्छी पार्टी रहेगी। हम किसी ना किसी जगह उनको ले जाएंगे, उनको अपन-, अपने खर्चे पे उनको पूरी तरीके से सारी, सारा कुछ मिल जाएगा, ठीक है।
So be ready for the party, उसके लिए आप रेडी रहिए, आपको हमारी तरफ से वो ट्रीट मिलेगी, क्योंकि ये हमारी चैनल का गिव अवे एक टाइप का एक टाइप का गिव अवे भी रहेगा, या आप समझ लीजिए हमारे बच्चों को एप्रिसिएशन भी रह सकती है। तो अगर जो जितने भी बच्चे हमारे साथ हैं, जिस दिन उनकी सिलेक्शन हो जाएगी हमारे साथ कॉन्टैक्ट कीजिए, हम उनको पूरी तरीके से वेन्यू और डिफरेंट चीज़ के बारे में बताएंगे। Thanks for watching this video and have a nice day ahead.